अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है that is local anaesthesia. Last lecture के अंदर हमने जनरल एनेस्थीसिया को स्टडी किया था, हमने उसकी ईच एंड एवरीथिंग स्टडी कर ली थी, उसके फेजेस थे वो सब हमने डिटेल में स्टडी किए हैं। आज हम जो लेक्चर स्टडी करने लगे हैं that is local anaesthesia. Local anaesthesia होता क्या है? जैसे जनरल एनेस्थीसिया था वो हमारी पूरी बॉडी को इन्वॉल्व करा था, लोकल एनेस्थीसिया क्या करता है, ये सिर्फ और सिर्फ हम उस जगह पर लगाते हैं जहाँ पे हमने सर्जरी परफॉर्म करनी होती है, ठीक है। पूरी बॉडी को ये इफ़ेक्ट नहीं करता, सिर्फ उसी पार्ट को अफेक्ट करता है जहाँ पे करता है जहाँ पे सर्जरी होनी होती है, ठीक है। सिर्फ उसी जगह पे हम इसको इंजेक्ट करेंगे और उस जगह के ऊपर जो पेन की सेंसेशन है वो ब्लॉक हो जाएगी और जब सर्जरी होगी तो पेशेंट को पेन नहीं होगी, ठीक है। लोकल एनेस्थेटिक एजेंट्स काम किस तरह करते हैं? इनका काम इस तरह करते हैं ये कि ये क्या करते हैं कि मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी को कम कर देते हैं सोडियम के लिए, ठीक है। मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी को सोडियम के लिए कम कर देते हैं, इस तरह इनका एक्शन होता है, ठीक है। उसके बाद हम ये जो सी फाइबर्स हैं और जो ए फाइबर्स हैं इनका पेन में किस तरह रोल है वो हम नेक्स्ट पेन वाले टॉपिक में स्टडी करेंगे। यहाँ पे सिर्फ आपने इतनी बात याद रखनी है कि जो सी फाइबर्स हैं वो अनमाइलिनेटेड होते हैं, ठीक है। वो पहले अफेक्ट होते हैं ए फाइबर्स से, ठीक है। ए फाइबर लार्ज होते हैं, सी फाइबर्स अनमाइलिनेटेड हैं और जो सी फाइबर्स है वो पहले अफेक्ट होते हैं as compare to A fibres. A fibres बाद में होते हैं और इसके नतीजे में क्या होता है कि जो पेन और टेम्परेचर की सेंसेशन है वो कम हो जाती है, ठीक है। उसके बाद लोकल एनेस्थीसिया की टेक्निक्स हैं, जिन टेक्निक्स को यूज़ करते हुए हम लोकल एनेस्थीसिया पेशेंट को देते हैं। चार टेक्निक्स हैं, यहाँ पे सिर्फ आपने नेम्स याद रखने हैं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इन चारों जो टेक्निक्स हैं उनको डिटेल के अंदर स्टडी करेंगे। सबसे पहले जो टेक्निक है that is topical anaesthesia, then local infiltration, फिर है रीजनल नर्व ब्लॉक और फिर है सेंट्रल न्यूरो एक्सिल ब्लॉक के जिसे हम स्पाइनल एनेस्थीसिया भी बोलते हैं और एपिड्यूरल एनेस्थीसिया भी बोलते हैं। सेंट्रल न्यूरो एक्सिल ब्लॉक के अंदर दो तरह के एनेस्थीसिया आ रहे होते हैं, स्पाइनल एनेस्थीसिया और एपिड्यूरल एनेस्थीसिया। अब हम बात कर लेते हैं कि कॉमनली कौन कौन से एजेंट्स जो हैं वो यूज़ हो रहे होते हैं, या हम कह सकते हैं कौन कौन सी ड्रग्स जो हैं वो हम यूज़ करते हैं लोकल एनेस्थीसिया पेशेंट को देने के लिए। सबसे पहले जो ड्रग आ जाती है that is lignocaine. Lignocaine का दूसरा नाम है जाइलोकेन, ये भी आपने याद रखना है। लिग्नोकेन जो है ये मोस्ट वर्सटाइल और मोस्ट कॉमनली यूज़ जो है वो ड्रग है जो जिसको हम यूज़ कर रहे होते हैं लोकल एनेस्थीसिया पेशेंट को देने के लिए। इसका जो इफ़ेक्ट है वो एक से दो घंटे के लिए रहता है, ठीक है। अब हम इसको दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, या तो हम लिग्नोकेन को अकेला यूज़ कर सकते हैं या हम इसको एड्रीनालिन के साथ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मीन्स हम इसको एड्रीनालिन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और एड्रीनालिन के बगैर भी यूज़ कर सकते हैं। एड्रीनालिन के साथ इसको यूज़ करने का एक इफ़ेक्ट ये होता है कि हम लार्ज डोज दे सकते हैं ड्रग की, ठीक है।
वैसे हम एड्रीनालिन के बगैर लार्ज डोज देंगे तो उसकी वजह से पेशेंट के अंदर टॉक्सिसिटी हो सकती है, लेकिन अगर हम एड्रीनालिन के साथ लार्ज डोज देंगे लिग्नोकेन की तो उसकी वजह से टॉक्सिसिटी नहीं होगी। टॉक्सिसिटी क्यों नहीं होगी? उसकी वजह ये है कि जो एड्रीनालिन है वो हमारी बॉडी में वैसोकंस्ट्रिक्शन करवा रहा होता है और जब हमारी बॉडी में वैसोकंस्ट्रिक्शन होगी तो जो लिग्नोकेन है उसकी सिस्टेमिक एब्जॉर्प्शन कम होगी, ठीक है। लिग्नोकेन की सिस्टेमिक एब्जॉर्प्शन कम होगी तो उसकी टॉक्सिसिटी भी कम होगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि डोज कितनी देनी है। अगर तो हम एड्रीनालिन के बगैर दे रहे हैं, ठीक है, विदाउट एड्रीनालिन, तो फिर हमें थ्री के जी देनी है पर बॉडी वेट के लिहाज से। और अगर हम एड्रीनालिन के साथ दे रहे हैं तो फिर हमने सेवन एम जी देनी है पर बॉडी वेट के लिहाज से, पर के जी बॉडी वेट के लिहाज से। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो लिग्नोकेन और का जो हम दे रहे हैं उसको एड्रीनालिन के साथ, वो किन पेशेंट्स के अंदर हम नहीं दे सकते। सबसे पहले एंटी डिप्रेसेंट पेशेंट्स के अंदर हम नहीं देंगे, ठीक है। एंटी हाइपरटेंसिव जो पेशेंट्स हैं, ठीक है, वो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स पे उनके अंदर नहीं देंगे क्योंकि उनके अंदर पहले ही वैसोकंस्ट्रिक्शन हुई है, एड्रीनालिन आपको पता है मजीद वैसोकंस्ट्रिक्शन करवाता है तो उसके हार्मफुल इफेक्ट्स आएंगे पेशेंट के। और वो पेशेंट जो मोनोअमाइन ऑक्सीडेज इनहिबिटर्स पे हैं, ठीक है, उनको भी हम नहीं देंगे। ये तीन कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं जो आपने याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात कर रहे थे कि लिग्नोकेन के एड्रीनालिन के साथ एडवांटेजेस क्या है। ये हमने पहले भी डिस्कस करनी है कि टॉक्सिसिटी कम होती है क्योंकि जो है स्लो एब्जॉर्प्शन होती है लिग्नोकेन की। क्यों होती है, कैसे होती है, वो मैंने आपको रीज़न पहले बता दिया, ठीक है। लार्ज डोज दे सकते हैं, ये भी मैंने पहले बता दिया। और ड्यूरेशन ऑफ एक्शन जो है वो ड्रग का प्रोलोंग हो जाता है, ठीक है। डिसएडवांटेजेस पे भी हमने बात कर ली है कि हमने किन पेशेंट्स में नहीं देना, mono amine monoamine oxidase inhibitors, anti depressant और एंटी हाइपरटेंसिव पेशेंट्स जो है उनके अंदर हमने एड्रीनालिन को नहीं देना लिग्नोकेन के साथ, ठीक है। और हमने इसको पेरिफेरी पे अगर हम अप्लाई करते हैं लिग्नोकेन को एड्रीनालिन के साथ तो वहाँ पे गैंग्रीन हो सकती है, ठीक है, वैसोकंस्ट्रिक्शन की वजह से। अगर हमने फिंगर्स और टोज़ वगैरह जो हमारी पेरिफेरी के एरियाज़ हैं उन पे लिग्नोकेन को अप्लाई कर दिया विद एड्रीनालिन तो वहाँ पे गैंग्रीन हो सकती है ड्यू टू वैसोकंस्ट्रिक्शन। नेक्स्ट जो ड्रग है that is bupivacaine. Bupivacaine जो है इसकी डोज कितनी है, two M G per K G body weight के लिहाज से हम इसे देते हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा टॉक्सिक ड्रग है लोकल एनेस्थेटिक एजेंट्स के अंदर, ठीक है। इसका जो इफ़ेक्ट है वो पाँच से सात घंटे के लिए रहता है। ये सबसे ज़्यादा कार्डियोटॉक्सिक है, ठीक है, और हार्ट को अफेक्ट करती है और हम इसको वेन में इंजेक्ट नहीं कर सकते। ब्यूपीवकेन की कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है वो मैंने पहले भी बता दिया कि हम इसको वेन के अंदर इंजेक्ट नहीं कर सकते, हम इसको एज अ इंट्रावेनस रीजनल या इंट्रावेनस लोकल एनेस्थीसिया के तौर पे यूज़ नहीं कर सकते। नेक्स्ट हमारे पास जो ड्रग आ जाती है that is prilocaine. Prilocaine जो है इसकी हम डोजेज की बात कर लेते हैं पहले। इसको भी हम विद और विदाउट एड्रीनालिन दे सकते हैं। अगर हम विद एड्रीनालिन देंगे तो उसकी डोज होगी सिक्स एम जी पर बॉडी वेट के लिहाज से, और अगर विद एड्रीनालिन देंगे तो नाइन एम जी पर बॉडी वेट के लिहाज से।
इसकी जो है वो सिस्टेमिक टॉक्सिसिटी बहुत कम है इस ड्रग की, ठीक है। इसलिए इसकी जो ओवरडोज है वो क्या कर सकती है, वो मेट हीमोग्लोबिनीमिया कोज कर सकती है, ठीक है। और इस ड्रग को हम वेन में इंजेक्ट कर सकते हैं। अगर हमने वेन में इंजेक्ट करना है लोकल एनेस्थीसिया को तो हमारी जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो प्रीलोकेन होती है, ठीक है। लिग्नोकेन भी यूज़ कर सकते हैं फॉर इंट्रावेनस, ठीक है। नेक्स्ट जो ड्रग है डैट इज़ रोपिवाकेन। इसकी जो डोज है that is three to four M G पर बॉडी वेट के लिहाज से देते हैं, ये लेस कार्डियोटॉक्सिक है। और लास्ट जो ड्रग आ जाती है डैट इज़ लीवोब्यूपिवाकेन। लीवोब्यूपिवाकेन जो है ये ब्यूपीवाकेन का आइसोमर है, ठीक है, और लेस कार्डियोटॉक्सिक होती है एज़ कंपेयर टू ब्यूपीवाकेन। इसकी जो डोजेज है that is two M G पर बॉडी वेट के लिहाज से। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या होती हैं लोकल एनेस्थीसिया की। एलर्जी वाले जो पेशेंट्स हैं उनके अंदर नहीं देना, ठीक है। ऐसे पेशेंट्स जिनके अंदर क्लोटिंग डिसऑर्डर्स है उनमें नहीं देना, ऐसे पेशेंट्स जिनमें इन्फेक्शन है उनमें नहीं देना, ठीक है। और ये जो इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन वाले पेशेंट्स के अंदर ना सिर्फ लोकल एनेस्थीसिया इन्फेक्शन स्प्रेड कर सकता है, बल्कि ये इन्फेक्शन की वजह से जो एसिडिक इन्वायरमेंट प्रोड्यूस हो रहा होता है उसके लिए भी ये बेहतर नहीं होता, इनइफेक्टिव होता है, ठीक है। और उसके बाद हम कॉम्प्लिकेशंस की बात कर लेते हैं। लोकल एनेस्थीसिया की दो तरह की कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, लोकल और सिस्टेमिक। लोकल में इन्फेक्शन हो सकती है और हीमाटोमा हो सकता है। सिस्टेमिक में क्या हो सकता है, लिग्नोकेन की ओवरडोजेज की वजह से कॉन्शियसनेस, डिप्रेस्ड कॉन्शियसनेस हो सकती है, कन्वल्शंस हो सकते हैं, ठीक है, एरिथमियाज हो सकते हैं, मायोकार्डियल डिप्रेशन हो सकती है, ठीक है। ब्यूपीवाकेन का हमें पता है कि वो कार्डियोटॉक्सिक है, ठीक है, लिग्नोकेन से ज़्यादा कार्डियोटॉक्सिक है ब्यूपीवाकेन, ठीक है। ये उसका डिसएडवांटेज, उसकी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। अगर हम ब्यूपीवाकेन दे रहे हैं तो पेशेंट कार्ड को कार्डियो पेशेंट कार्डियोटॉक्सिक हो सकता है, ठीक है। और प्रिलोकेन की भी हमने जो है वो कॉम्प्लिकेशन पढ़ी है कि वो क्या करवा सकता है, मेट हीमोग्लोबिनीमिया करवा सकता है। अदरवाइज़ ये ड्रग सेफ़ है लोकल एनेस्थेटिक के अंदर, लेकिन इसका एक ही डिसएडवांटेज है, एक ही इसी कॉम्प्लिकेशन है, that is it can cause methemoglobinemia.